नमस्कार, सामान्य विज्ञान के प्रश्न श्रृंखला में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए शुरू करते हैं। आज की श्रृंखला का पहला प्रश्न है, पाश्चुरीकरण संबंधित है। तो पाश्चुरीकरण जो है द्रवों के संरक्षण को करने की एक विधि है। इसमें क्या करते हैं, द्रव को पहले कुछ उच्च तापमान पर कुछ देर के लिए गर्म करते हैं, फिर उसको अचानक से ठंडा करके संरक्षित कर लिया जाता है। इस विधि का आविष्कार जो है लुई पाश्चर नामक वैज्ञानिक ने किया था, इसलिए इसका नाम पाश्चुरीकरण पड़ गया या पाश्चुराइजेशन। तो यह जो है दूध के निर्जमीकरण से संबंधित है, ठीक है, आपका ए हो जाएगा बिल्कुल सही विकल्प। अगला है आपका, निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है। पहला कथन देख लीजिए, किसी जलीय विलयन का क्वथनांक शुद्ध जल के क्वथनांक से अधिक होता है, तो ये आपका सही है। दूसरा है, किसी विलयन में विलेयों के योग से इसका जल विभव बढ़ जाता है, तो किसी विलेय या अन्य घुलनशील सॉरी किसी विलेय का विलयन में विलेयों का योग से इसका जल विभव बढ़ता नहीं है, ये गलत है आपका। और किसी विलयन में सी देख लीजिए, किसी विलयन में जल का वाष्प दाब शुद्ध जल में वाष्प दाब की तुलना में निम्न होता है, ये आपका बिल्कुल कथन सही है। और जब विलयन किसी विलयन को एक अर्ध पारगम्य झिल्ली द्वारा जल से अलग किया जाता है तो विलयन पर दबाव देने से जल के प्रवाह को रोका जा सकता है, यह भी आपका सही है। तो यहाँ पर आपका ये बी कथन गलत है, तो इसलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, बी आपका राइट आंसर है। अब थोड़ा सा आप सुन लीजिए व्याख्या में कि अगर जल में किसी विलेय या फिर किसी भी अन्य घुलनशील पदार्थ को मिला देते हैं तो इससे क्या होता है, जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। पहली पॉइंट जो आप कथन आपका एक सही हो गया। दूसरी बात देख लीजिए, इससे विलयन में जल का वाष्प दाब जल में वाष्प दाब की तुलना में निम्न होता है, आपका चौथा वाला तीसरा वाला कथन आपका सही हो गया। फिर चौथा कथन के लिए देख लीजिए कि परासरण दाब यानी विलयन पर जो बाह्य दाब आरोपित किया जा रहा है उसके द्वारा विलयन में विलायक का प्रवेश रोका जा सकता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर कोई इसमें द्रव है, बाहर से इसमें जल प्रवेश करने की कोशिश कर रहा है, ऊपर से इस पर आप दबाव लगाते हैं तो जल का प्रवेश इसमें रोका जा सकता है, ठीक है। चौथा कथन आपका सही हो गया। तो यहाँ पर आपका जो बी बी है, दूसरा कथन ये गलत है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। जितने भी मित्र अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किए हो तो आप सभी लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे। साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी कर सकते हैं।
आइए देखते हैं अगला प्रश्न, अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो अभी मैंने बताया आपको कि अशुद्धियों को मिलाने से क्या होता है, सतह पर उपस्थित जो विलेय जल के अणु होते हैं वाष्पन की दर को कम कर देते हैं, यानी कि क्वथनांक बढ़ जाता है। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम, किसी भी एग्जाम्स के लिए। अगला है आपका, ऊंचाई की जगहों पर पानी 100 सेंटीग्रेड के नीचे तापमान पर क्यों उबलता है? क्योंकि वायुमंडलीय दबाव कम हो जाता है और उबलने का बिंदु यानी क्वथनांक पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट नीचे आ जाता है। ठीक है, और यहीं पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि जल में नमक मिला देने से क्वथनांक पॉइंट थोड़ा सा ऊपर चढ़ जाता है, इसीलिए पहाड़ों पर खाना बनाते समय जल में नमक की मात्रा ज़्यादा रखी जाती है, जिससे कि क्वथनांक बढ़ जाए, पानी अधिक ताप पर उबले तो खाना आपका थोड़ा सा जल्दी आसानी से पक सकेगा। तो जितने भी आपको फैक्ट बताए जा रहे हैं बिल्कुल आप एक एक फैक्ट को ध्यान से देखते चलिए, नोट डाउन करते चलिए। अगला है आपका कथन देख लीजिए पहले, नमक और बर्फ के मिश्रण से जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे का तापमान प्राप्त होता है। तो यहाँ पर कथन आपका सही है। अगला देख लीजिए, नमक बर्फ के हिमांक को बढ़ा देता है। तो नमक जो है बर्फ के हिमांक को बढ़ाता नहीं है बल्कि घटा देता है। तो नमक मिलाने से क्वथनांक बढ़ जाता है और हिमांक घट जाता है। तो यहाँ पर जो भी ये आपको पॉइंट समझ में आकर आ गया होगा, बिल्कुल इसको आप समझ के रखिए, ये सारे पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपका ए सही है लेकिन आर गलत है, तो सी आपका हो जाएगा राइट आंसर। अगला है आपका, कोहरे में निम्नलिखित में से कौन सा कोलाइडी तंत्र अभिव्यक्त होता है? तो कोहरे में जो है गैस का द्रव में, यानी कोहरे में जो जलवाष्प होता है उसका संघनन जल बिंदुओं के रूप में होता है। ठीक है, और जब वहाँ वायु का तापमान औसांक तक पहुँच जाता है और हवा ठंडी हो जाती है तो उसमें जो उपस्थित जलवाष्प होता है वो संघनित होकर के वायुमंडलीय धूल कणों पर जम जाते हैं। तो इस वजह से आपको कोहरा दिखाई पड़ता है। तो गैस में द्रव, ये आपका होगा ए राइट आंसर। अगला है आपका 100 ग्राम चीनी को आधा लीटर पानी में मिलाकर एक असंतृप्त चीनी का घोल तैयार किया जाए तो निम्न में से कौन सी भौतिक राशि नहीं बदलेगी? देखिए, संतृप्त विलयन अलग बात होती है, असंतृप्त विलयन अलग बात होती है। संतृप्त विलयन यानी पूरी तरह से घुल जाए। असंतृप्त में क्या होता है, जब घुलने की सीमा से आप ज़्यादा उसमें चीनी डाल देंगे तो जो चीनी नहीं घुल पाएगी, यानी अब विलयन आपका असंतृप्त होगा। तो इस अवस्था में आपका आयतन जो है परिवर्तित नहीं होगा, शेष आपके सभी परिवर्तित होंगे। तो यहाँ पर डी होगा आपका राइट आंसर। ज़्यादा आप चीनी घोलेंगे तो सांद्रता बढ़ेगी, द्रव्यमान भी बढ़ेगा और घनत्व भी बढ़ेगा।
लेकिन आपका जो आयतन है उसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। परासरण के प्रक्रम में विलायक सांद्र घोल से तनु घोल की ओर जाता है। दूसरा कथन है, प्रतिलोम परासरण में तनु घोल पर बाह्य बल बाह्य दाब लगाया जाता है। तो यहाँ पर मैं बता दूँ आपको, ना तो कथन एक सही है और ना ही कथन दो सही है। परासरण के प्रक्रम में किसी भी विलायक में जो प्रवाह होता है वो हमेशा तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर होता है, याद रखिएगा इसको आप, ठीक है। ये तापमान नहीं है कि अधिक तापमान से निम्न निम्न तापमान की ओर या फिर अधिक ऊष्मा से निम्न ऊष्मा की ओर प्रवाह होगा ऊष्मागतिकी के नियम से। ये आपका विलायक है, ठीक है, ये विलयन है। यहाँ पर क्या होता है, तनु घोल से सांद्र घोल की तरफ परासरण होगा, प्रवाह होगा, ठीक है। और अगली बात, प्रतिलोम परासरण में क्या होता है, बाह्य दाब सांद्र विलयन पर लगाया जाता है। तो सांद्र विलयन पर बाह्य दाब लगाने से क्या होता है, उसमें उपस्थित विभिन्न प्रकार के अणुओं एवं आयनों को विलयन से पृथक किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका डी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है। तो क्रोमे क्रोमेटोग्राफी एक ऐसी तकनीक है जिसमें रंगीन रसायनों के मिश्रण को पृथक किया जाता है, यानी आपका डी होगा राइट आंसर। क्रोमेटोग्राफी से एक मिश्रण से पदार्थों या रंगीन मिश्रण से पदार्थों को अलग किया जाता है जाता है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा डी राइट आंसर। तो बिल्कुल आप कंसंट्रेट होकर के एक एक क्वेश्चन देखते चलिए। अगली वीडियो के लिए बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कोई भी श्रृंखला आप बिल्कुल अपने से आपको छोड़िए नहीं, सारी श्रृंखला बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में चल रही है, जिससे कि आपका पूरा सिलेबस एक सिस्टमेटिकली वे में कवर हो जाए। अगला है आपका <clears throat> ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिनको गर्म करने पर ये पदार्थ, ठोस पदार्थ ऐसे होते हैं जिनको गर्म करने पर ये द्रव अवस्था में जाने के बजाय सीधे वाष्प में बदल जाते हैं और वाष्प को ठंडा करने पर पुनः सीधे ठोस अवस्था में आ जाते हैं। तो इसको बोलते हैं ऊर्ध्वपातन। कपूर आपका इसका एक उदाहरण है। ठोस कपूर को गर्म करने पर सीधे सीधे यह वाष्प में परिवर्तित हो जाता है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। ऊर्ध्वपातन को ही इंग्लिश में कहते हैं sublimation, S U B L I M A T I O N. अगला प्रश्न है आपका, सुमेलित करना है। ये देखिए यहाँ पर उपचयनांक, उपचयनांक मतलब होता है ऑक्सीडेशन नंबर या फिर ऑक्सीकरण संख्या, ठीक है। तो ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकालते हैं उसकी चर्चा करेंगे अभी, यहाँ पर देख लीजिए। तो अगर हम बात कर ले M N O two, M M N O two में यम यम एन का यानी मैग्नीज का, मैग्नीज डाइऑक्साइड में मैग्नीज का उपचयनांक कितना होगा? तो आप इसको ऐसे फाइंड आउट करिए। मान लीजिए एम एन का उपचयनांक यक्स है, ठीक है, प्लस करेंगे आप, ऑक्सीजन का होता है ऑक्सीकरण नंबर माइनस टू होता है, और ये पूरा पूरा ऐड करते हैं आप तो ये जीरो आता है, तो यहाँ से आपका यक्स आ जाएगा फोर, ठीक, ये आपका हो गया फोर से। ऐसे ही आप H two S O four को देख लीजिए, H two S O four में आपको यस का बताना है, तो यहाँ से चार ऑक्सीजन है तो चार दूनी आठ यानी माइनस आठ हो गया। इसमें आप प्लस करेंगे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का प्लस एक होता है तो यहाँ पर प्लस टू हो जाएगा। सल्फर वाला आप यक्स प्लस कर दीजिए, इसमें ये आ जाएगा माइनस सिक्स बराबर जीरो होता है, उसको आप ले जाएंगे उस तरफ, तो यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी प्लस सिक्स, यानी ये आपका इससे सुमेलित हो गया। अब आप जो है कैल्शियम ऑक्साइड का कैल्शियम में कैल्शियम का बताना हो तो ऑक्सीजन का माइनस टू होता है, यानी मान लीजिए कैल्शियम का हो गया, मैं इसको मिटा रहा हूँ, एक बार देख लीजिए, ये आपका छः इसका हो गया। कैल्शियम ऑक्साइड में देख लीजिए, कैल्शियम का मान लीजिए एक्स हो गया और ऑक्सीजन का होता है माइनस टू, ये बराबर होता है जीरो हमेशा, ठीक है। अगर इसके ऊपर कोई आवेश न लगा हो, ये पूरे अणु के ऊपर कोई आवेश न लगा हो तो ये हमेशा जीरो होता है। जैसे मैं आपको बोल दूँ S O four minus minus, अगर इसको आप करेंगे तो इन दोनों के ऑक्सीकरण संख्या को ऐड करने के पश्चात ये यहाँ पे आपको माइनस टू लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो बिल्कुल, तो कैल्शियम ऑक्साइड में देख लीजिए एक्स हो गया और ये ऑक्सीजन का माइनस टू होता है, बराबर जीरो करेंगे तो यहाँ से आपका एक्स का मिल जाएगा प्लस टू, ये हो गया आपका इससे टू से। अब देख लीजिए N A L A L H four यानी एल्युमिनियम का पूछ रहा है उपचयनांक, तो सोडियम का होता है माइनस, सोडियम का होता है माइनस एक, नहीं नहीं, सोडियम का होता है प्लस एक, ठीक है। एल्युमिनियम का मान लीजिए एक्स हो गया, हाइड्रोजन का होता है माइनस एक तो माइनस फोर हो जाएगा, ये आपका हो गया इक्वल से जीरो, एक्स की वैल्यू आपकी यहाँ से मिल जाएगी थ्री, यानी N A A L H four में एल्युमिनियम का उपचयनांक या फिर ऑक्सीडेशन नंबर थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो मुझे लग रहा है ये आपको प्रश्न जो अभी तक काफ़ी कठिन लग रहा था बिल्कुल आपके लिए आसान बन गया होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ए, ए का थ्री, बी का फोर, सी का वन और डी का टू। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। भूपर्पटी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है। संपूर्ण पृथ्वी में पूछे अलग बात है, संपूर्ण पृथ्वी में आयरन या लोहा सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, जबकि भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व होता है ऑक्सीजन। तो इसको भी आप बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर रखेंगे अपना।
अगला प्रश्न है, भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो यहाँ पर भी आपका आंसर ऑक्सीजन ही होगा। अब देख लीजिए ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक उपलब्ध कौन सा मूल तत्व है भूपर्पटी में? ठीक है, तो सिलिकॉन हो जाएगा आपका राइट आंसर। सिलिकॉन आपका एक अर्धचालक या सेमीकंडक्टर भी है, इसको भी आप जानते रहिए। और ये जो ऑक्सीजन की सर्वाधिक उपस्थिति होती है 1824 में एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम है बर्जिलियस। ठीक है, तो बर्जिलियस ने ये बताया था कि सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा में ऑक्सीजन पाया जाता है, उसके पश्चात ये सिलिकॉन पाया जाता है। सिलिकॉन जो है आपका एक सेमीकंडक्टर है जिससे कि सिलिकॉन चिप बनती है, आईसी चिप बनती है, इंटीग्रेटेड चिप बनती है, इसको भी आप जानते रहिए। अगला देख लीजिए प्रश्न है, निम्नलिखित में विश्व में कौन सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है? तो अगर यूनिवर्स में पूछे, ठीक है, तो आपका हाइड्रोजन हो जाएगा, इसको आप याद रखिएगा, हाइड्रोजन। सिर्फ अगर आपका पृथ्वी के वायुमंडल में पूछे तो आपका नाइट्रोजन हो जाएगा, सबसे अधिक 78% होता है। यूनिवर्स यानी विश्व में पूछे, ब्रह्मांड में पूछे तो आपका हाइड्रोजन हो जाएगा राइट आंसर। पृथ्वी की भूपर्पटी में पूछे तो आपका हो जाएगा ऑक्सीजन। पूरे पृथ्वी में पूछे अगर तो लोहा हो जाएगा, आयरन हो जाएगा। बिल्कुल एक एक फैक्ट आप बिल्कुल ध्यान से देखते चलिए। अगला है आपका प्रश्न, लगभग कितने प्रकार के रासायनिक तत्व पृथ्वी पर पाए जाते हैं? तो लगभग 100 प्रकार के, 100 से ज़्यादा हो गए हैं अभी, इनके वर्तमान में संख्या 118 हो चुकी है। ठीक है, तो अभी तक जो है कुल 118 तत्वों की खोज की जा चुकी है और आगे भी तत्वों की खोज जारी है। तो यहाँ पर आपका डी हो जाएगा राइट आंसर। तो ये प्रश्न श्रृंखला आपकी यहीं पर समाप्त होती है। अगली प्रश्न श्रृंखला में फिर से मिलेंगे आपसे। तो आप बिल्कुल आप वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और सेम वही बात है, अगर आपको अगली वीडियो बिल्कुल आप देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं मित्रों। बाकी आपकी मर्जी है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।